भूमाफियाओं की मुहिम पर भाजपा राष्ट्रीय महासचिव kailash vijayvargiya ने कहा कि कांग्रेस सरकार माफियाओं की मुहिम को राजनीतिक रंग दे रही है। भाजपा के कार्यकर्ताओं को बेवजह परेशान किया जा रहा है। बोले कि कमलनाथ को चुनौती देता हूं कि वो भाजपाइयों को टारगेट करना बंद करे। भाजपा कमजोर नहीं है। प्रशासन की नियम विरुद्ध माफियाओं के मकान तोड़ने को भी हम मूक दर्शक बनकर खड़े रहे। यदि अब इस तरह से बीजेपी के कार्यकर्ताओं को परेशान किया तो हम चुप नहीं बैठेंगे। एक सौ उनसठ कांग्रेसियों की हमने सूची बना ली है जिनके मकान दुकान अवैध हैं। कैलाश बोले कि हम कमजोर नहीं हैं। विजयवर्गीय ने आगे कहा कि मुस्लिम हमारे यहाँ सात प्रतिशत थे जो बीस प्रतिशत हो गए, क्योंकि ये मान सम्मान मिल रहा है, लेकिन पाकिस्तान बांग्लादेश में हिंदुओं की दुर्दशा है, इसलिए जनसंख्या कम हो रही है। ये समस्या आज़ादी के बाद से ही बरकरार है, क्योंकि गांधी जी ने भी उस वक्त इस बारे में कहा था। गांधी जी के नाम से वोट मांगने वाले उनकी राह पर कहाँ तक चलते हैं। हमारी पार्टी ने जो गांधी जी ने कहा वो कर दिखाया, जैसे स्वच्छता मिशन और नागरिकता हो। उन्होंने आगे कहा कि एनआरसी कोई है ही नहीं। प्रधानमंत्री ने भी कहा कि अभी एनआरसी नहीं है। एनआरसी के आधार पर असम में उपनिषद हुआ, वो भाजपा ने नहीं किया, वो सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से किया गया। एनआरसी देश के नागरिकों का रजिस्ट्रेशन है, जो क्यों नहीं होना चाहिए। ये देश कोई धर्मशाला थोड़ी है। आज की तारीख में एनआरसी को लेकर कोई निर्णय नहीं लिए हैं। भविष्य में क्या होगा ये मुझे पता नहीं है। राज्य सरकार सिर्फ हल्की राजनीति के कारण इसका विरोध कर रही है, जहां कांग्रेस की सरकार है। मुख्यमंत्री कमलनाथ पर हमला बोलते हुए kailash vijayvargiya ने कहा कि इंदौर और प्रदेश में जो मुहिम चलाई जा रही है उसमें टारगेट कर रहे हैं। मनीष शर्मा हार्डिया ने कार्यकर्ताओं, सोनकर जी के कार्यकर्ताओं को एड्रेस कर परेशान करना है तो भाजपा विरोध करेगी और कांग्रेस में लाने के प्रयास कर रहे हैं। मैं कमलनाथ से कहना चाहता हूं कि भाजपा इतनी कमजोर नहीं है। प्रशासन के साथ नियम विरुद्ध कार्रवाई कर मकान तोड़े हैं, नोटिस दिए बिना भी तोड़ दिए, लेकिन अब ऐसे कार्रवाई की तो हम प्रजातांत्रिक तरीके से विरोध करेंगे। एक सौ उनसठ कांग्रेस के कार्यकर्ताओं और नेताओं की मकान, दुकान और गुमटी की लिस्ट है। मैं इसे कमलनाथ जी को दूंगा कि इन पर कार्रवाई करो। मैं बिलो दी बेल्ट राजनीति नहीं करता, पर जरूरत पड़ी तो वो भी कर दिखाएंगे। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.